Hello friends, welcome to learn for knowledge. W P S C का आई सी डी एस के सुपरवाइज़र का जो आप लोग का मेंस का एग्ज़ाम होने वाला है, अभी कोई डेट फिक्स नहीं है। तो जो आप लोग का टेंथ एंड इलेवेंथ अक्टूबर को था वो पोस्टपोन हो चुका है। बहुत लोग पूछते हो सर उसी डेट में होगा कि नहीं, तो कंफर्म उस डेट में नहीं होने वाला है, क्योंकि आप लोग का जितने भी प्रीवियस जो एग्ज़ाम्स है, जैसे आप लोगों का N V non M V I का मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर का नॉन टेक्निकल पोस्ट का एग्ज़ाम, देन उसके बाद हम लोग का जो क्लर्कशिप का जो प्रिपरेशन करवाया उनका एग्ज़ाम, ऐसे करके बहुत सारे एग्ज़ाम्स पेंडिंग है। वो सब एग्ज़ाम होंगे, उसके बाद ही आईसीडीएस का एग्ज़ाम होगा। तो जब तक रेलवे खुलता नहीं है तो तब तक आप लोग समझ के रहिए अभी एग्ज़ाम नहीं होने वाला। तो रेलवे जब जैसे ही खुलेगा एग्ज़ाम आप लोग का डेढ़ महीना एक महीने के अंदर ही एग्ज़ाम हो जाएगा। तो यहाँ पे जो मैं आप लोग का क्लास करवा रहा हूँ ये आप लोग का क्लास नंबर फाइव है, और आज जो फिफ्थ नंबर क्लास है ये आप लोग का लास्ट डेमो यानी कि लास्ट फ्री क्लास है, क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया था 10 तारीख से हम लोग का क्लासेस स्टार्ट हो गए थे और आप लोगों को बताया था जो लोग ज्वाइन करना चाहते हो आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। आप लोग को मैं टोटल पाँच क्लासेस फ्री दूंगा, तो ये आप लोग का फिफ्थ क्लास है, ठीक है। और ये आप लोग का general science and current affairs के ऊपर ही है। यहाँ पे आप लोग टॉपिक देख सकते हो, टॉपिक लिखा हुआ है क्या है, general science and current affairs. और जो free group and paid group दोनों है, दोनों में मैंने ये भेज दिया था होमवर्क, आठ बजे भेज दिया था एग्जैक्ट, और आप लोग को बताया क्या नौ बजे आप लोग का वीडियो सोल्यूशन प्रोवाइड हो जाएगा। तो ये नौ बज रहा है अभी, आप लोग का मैं वीडियो सोल्यूशन प्रोवाइड करवा रहा हूँ। तो यहाँ पे कैसे टाइप के क्वेश्चंस आते हैं वो देख लीजिए आप लोग का। पहले तो एब्रीविएशंस यानी कि जो आप लोग का फुल फॉर्म लिखना पड़ता है वो आ रहा है। देन उसके बाद आप लोग का जीके रहेगा, वो जीके कहीं से भी आ सकता है, वो कहीं से भी, इसका मतलब कहीं से भी ऐसा नहीं, आप लोग का जो जीके सिलेबस दिया रहेगा उसी पैटर्न का रहेगा। जैसे मान लीजिए इकोनॉमिक्स एंड पॉलिटी तो दिया नहीं है सिलेबस में, तो वहाँ से कोई भी क्वेश्चन नहीं आने वाला आप लोग का इकोनॉमिक्स एंड पॉलिटी से। देन आप लोग का जो नेक्स्ट है यहाँ पे देख सकते हैं करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस है। करंट अफेयर्स आप लोग का एक वाइटल टॉपिक है और करंट अफेयर्स मैं एवरी वीक आप लोग को करवाऊंगा। एंड मैंने जो बताया अगस्त से स्टार्ट करके, यानी कि इस अगस्त से स्टार्ट करके मैं जितना हो सके उतना मंथ का आप लोग को करवाऊंगा, एक से दो साल पूरा कंप्लीट, यानी कि टू थाउजेंड नाइनटीन तक पूरा मैं कंप्लीट करवा दूंगा जनवरी तक, अगर हो सके तो। अगर एग्ज़ाम जितना लेट होगा उतना अच्छा है आप लोगों के लिए। देन नेक्स्ट आप लोगों का यहाँ पे जो क्वेश्चन है ये आप लोगों को किस चीज़ के ऊपर, जनरल साइंस के ऊपर है, लाइफ साइंस के ऊपर है, इन सब चीज़ के ऊपर है। केमिस्ट्री से कोई क्वेश्चन नहीं आने वाला आप लोग का। फिजिक्स से थोड़ा सा रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे एंड जीके के जो क्वेश्चन है वो ऊपर मैंने प्रोवाइड करवा दिए। तो ऐसे टाइप के आप लोग क्वेश्चंस रहेंगे जो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। तो ये सोल्यूशन मैं आप लोग को बताता हूँ। तो जो सबसे पहले है आप लोग का फुल फॉर्म्स, ठीक है। अब ये फुल फॉर्म्स आप लोग का कैसे और कहाँ से आएंगे, जो ये सब फुल फॉर्म दिया है उतना भी टफ नहीं दिया है।
मैंने आप लोग को बता ही दिया था जो करंट अफेयर्स का मैंने आप लोग को एक क्लास करवाया था, उससे मैं आप लोगों को क्वेश्चन दूँगा, अराउंड दस के करीब क्वेश्चन दूँगा, तो आप लोग पढ़ लीजिएगा। तो ऐसे करके आप लोग को होमवर्क दिया जाएगा, उसके अकॉर्डिंग आप लोग का प्रिपरेशन भी हो जाएगा। जैसे मान लीजिए इंग्लिश का ग्रामर है, तो मैंने आप लोग को एक दिन पीडीएफ दे दिया, मान लीजिए वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का, तो उसमें क्या करोगे आप लोग, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का पूरा दिन आप लोग पढ़ोगे, देन रात को क्या मैं जो एग्जाम लूँगा उसमें आप लोग का अराउंड बीस से तीस क्वेश्चन होंगे, उसमें आप लोग को अटैम्प्ट करना पड़ेगा। ऐसे करके एग्जाम होंगे। जैसे मैं जीके कराऊंगा तो मैं एक टॉपिक आप लोग को पीडीएफ प्रोवाइड करवा दूंगा, फिर आप लोग को बोलूँगा ये पढ़िए, इसका आप लोग का एग्जाम होगा नेक्स्ट। ऐसे करके आप लोग को जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है सब कुछ आप लोग को सॉल्व करवाऊंगा। ऐसा नहीं होगा कि आप लोग कहीं भी खामी रह जाएगी, यानी कि राइटिंग सेक्शन में इंग्लिश हिंदी बोलिए या आप लोग का मैथ्स बोलिए, मैथ्स तो आप लोगों का बहुत अच्छी तरह से होगा, तो वो चैप्टर वाइज होगा आप लोगों का मैथ्स, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आप लोग को सोल्यूशन प्रोवाइड करवाता हूँ। तो एल सी एच जी इसका फुल फॉर्म क्या है? इसका फुल फॉर्म है आप लोग का liquid cooling and heating garment. और ये आप लोग का कहाँ से मिला? ये आप लोग का करंट अफेयर्स में मैंने पढ़ाया था, वहाँ से आप लोग को मिला था। और जितने भी आप लोग के फुल फॉर्म्स आएंगे रिलेटेड टू आप लोग का आईसीडीएस होगा, रिलेटेड टू आप लोग का न्यूट्रिशन होगा, नहीं तो आप लोग का रिलेटेड टू एकदम करंट अफेयर्स में जितने भी है उससे होगा। तो यहाँ पे आप लोग का एल सी एच जी ये करंट अफेयर्स से था। द नेक्स्ट नासा तो आप लोग को पता ही होना चाहिए, और इसका हेडक्वार्टर आप लोग का कैलिफोर्निया यूएसए में है, और ये आप लोग का क्या national aeronautical and space administration, ठीक है। द नेक्स्ट आईसीएमआर, अभी तो आप लोगों को पता ही चल गया होगा आईसीएमआर आईसीएमआर चल रहा है कोरोना वायरस के कारण। तो आईसीएमआर का फुल फॉर्म क्या है? Indian council of medical research. और जितने भी नोट्स है, पीडीएफ्स है, सब आप लोग को इंग्लिश लैंग्वेज में मिलेंगे, बंगाली और हिंदी किसी में नहीं मिलेगा, सिर्फ इंग्लिश में मिलेगा जितना भी नोट्स एंड पीडीएफ है। और जो लैंग्वेज पेपर है वो आप लोग के लैंग्वेज में मिल जाएगा। तो द नेक्स्ट है एमआरआई का फुल फॉर्म क्या है? मैग्नेटिक रिजोनेंस इमेजिंग है एमआरआई का फुल फॉर्म। और देन नेक्स्ट है आप लोग का यूनिसेफ। यूनिसेफ का फुल फॉर्म क्या है? United Nation International Children's Emergency Fund. जितने भी आया आशाकर्मी होते हैं या आईसीडीएस के सुपरवाइजर्स होते हैं, इनको जितने भी इंस्ट्रक्शन मिलते हैं ना, सब यूनिसेफ से ही मिलता है। और यूनिसेफ ही इनको मैक्सिमम जितने भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है सब यूनिसेफ से इन लोग को प्रोवाइड करता है, और यूनिसेफ के मैक्सिमम ये लोग प्रोटोकॉल फॉलो करते हैं। देन नेक्स्ट है आप लोग का सेकंड क्वेश्चन, ये फुल फॉर्म सब कंप्लीट हुआ। सेकंड जो पोर्शन है ये आप लोग का जीके का पोर्शन है। तो जीके में आप लोग का देखिए कैसा क्वेश्चन रहेगा। जैसे हिस्ट्री से मैंने एक क्वेश्चन दे दिया, in which year Mahatma Gandhi came to India, came to India, sorry ये टाइपिंग एरर है, तो केम टू इंडिया महात्मा गांधी कब आए थे, कौन से साल में? ये 1915 में आए थे। बट अगर आप लोग को अच्छी तरह से डेट पता है तो वो भी लिख दीजिए, तो आप लोग का बेटर रहेगा। तो यहाँ पे नाइन्थ जनवरी 1915, और इसी डे को हम लोग एनआरआई डे के हिसाब से सेलिब्रेट करते हैं या प्रवासी भारतीय दिवस के हिसाब से सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है? तो यहाँ पे आप लोग का क्या है, अब आप लोग बोलोगे, सर यहाँ पे क्या ऑप्शन नहीं दिया जाएगा? नहीं फ्रेंड्स, ऑप्शन नहीं दिया जाता। ये आप लोग का कन्वेंशनल मेथड टाइप क्वेश्चन होता है। कन्वेंशनल मेथड टाइप मतलब आप लोग का एक क्वेश्चन दिया जाएगा ऐसे करके, आप लोग को उसका आंसर खुद से लिखना पड़ेगा। आप लोगों को कोई ऑप्शन नहीं देगा, आपको ये आप लोग टिक नहीं मार सकते। आप लोगों को खुद अगर आंसर आता है, एग्जैक्ट आंसर आता है तो अभी लिखिए, और नहीं आता तो आप लोगों का कुछ वैसे मार्क्स कटेगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है, ठीक है। ध्यान से सुन लीजिए, यहाँ पे कन्वेंशनल क्वेश्चन में कभी भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होता। अगर आप लोग गलत भी लिखते हो तो वो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। द नेक्स्ट है second, on which river is the Nagarjuna Sagar dam established. Nagarjuna Sagar dam किस रिवर के ऊपर है? ये कृष्णा रिवर के ऊपर है। The next third number, in which year ICDS programme, जो आईसीडीएस प्रोग्राम है जिसके लिए आप लोग सुपरवाइजर के लिए फॉर्म फिलअप किए हो, तो in which year ICDS programme launched and write the full form of it, यानी कि आईसीडीएस प्रोग्राम आप लोगों को कब लॉन्च किया गया था और उसका फुल फॉर्म आप लोगों को पूछा है यहाँ पे। तो आईसीडीएस प्रोग्राम सेकेंड अक्टूबर यानी गांधी जयंती में लॉन्च किया गया था, कब? 1975 में लॉन्च किया गया था। और आईसीडीएस का फुल फॉर्म आप लोगों को पता रहना चाहिए, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज, ये हो जाएगा, ठीक है। Then next seventh, who is the director of the film Pather Panchali. Pather Panchali बहुत ही फेमस एक मूवी है जो बंगाल के डायरेक्टर सत्यजीत राय ने डायरेक्ट किया था। और आप लोगों को पता ही रहना चाहिए सत्यजीत राय एकमात्र ऐसे इंसान हैं इंडिया की तरफ से डायरेक्टर जिनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला था, क्या? ऑस्कर अवार्ड का, ठीक है। तो ये आप लोग को पता रहना चाहिए। देन नेक्स्ट है fourth, fifth, on which day world polio day is observed. World polio day कब ऑब्जर्व किया जाता है? तो वर्ल्ड पोलियो डे आप लोग का ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर में एवरी ईयर ऑब्जर्व किया जाता है। देन नेक्स्ट है थर्ड टाइप के क्वेश्चन। ये थर्ड टाइप के क्वेश्चन कैसे होंगे? ये करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस होंगे। और ये करंट अफेयर्स मैंने बताया था, इसलिए आप लोगों को पढ़ने के लिए तभी आप लोग अटेम्प्ट कर पाओगे। करंट अफेयर्स नहीं कर, अगर करंट अफेयर्स आप लोगों ने मान लीजिए एकदम इग्नोर किया तो करंट अफेयर्स के आप लोग का मैं बता दूं 25 क्वेश्चन आप लोगों को करंट अफेयर्स से आते हैं। सॉरी 25 नहीं, 25 मार्क्स के क्वेश्चन आप लोगों को करंट अफेयर्स से आते हैं। तो आप लोगों को करंट अफेयर्स बहुत ही एक वाइटल है, यहाँ से आप लोग मार्क्स कैरी कर सकते हो। और एवरी वीक हम लोग करंट अफेयर्स के क्लास करवाएंगे। एवरी वीक आप लोग को टॉप 50 या टॉप 60 आप लोग का करंट अफेयर्स का नोट प्रोवाइड करवाऊंगा विद वीडियो, जो लोग पेड ग्रुप में हो। एंड यहाँ पे देख लीजिए, who is the author of the book the India way. The India way जो है आप लोगों का एक बुक है, ये किसने लिखा है? सुब्रमण्यम जयशंकर ने लिखा है, जो हमारे अभी एक्सटर्नल अफेयर्स के मिनिस्टर हैं। और ये अराउंड जो न्यू इलेक्शंस हुए थे मई 2019, तब से ये एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं। इन्होंने एक बुक लिखा है द इंडिया वे, ठीक है। द नेक्स्ट है, ये पूरा नाम ऐसा कुछ है, the India way the strategic uncertainty of world, ऐसे करके कुछ है। तो जस्ट द इंडिया वे याद करके रखिए तही तो ही चलेगा। देन नेक्स्ट आप लोग का सेकंड वाला, Who is the present MD of State Bank of India? MD मतलब क्या हो जाता है? एमडी मतलब मैनेजिंग डायरेक्टर। तो अभी के करंट जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के एमडी है वो है आप लोग के अश्विनी भाटिया, और सीईओ अगर पूछ लेंगे तो वो रजनीश कुमार हो जाएँगे। तो यहाँ पे आप लोग का एमडी पूछा है तो ये अश्विनी भाटिया हो जाएँगे। Then next है third, India's first honey testing laboratory has been setup in. Honey testing laboratory India का सबसे पहला कहाँ पे सेटअप हुआ? गुजरात में सेटअप हुआ। अगर डिस्ट्रिक्ट पूछ लेंगे तो आनंद डिस्ट्रिक्ट में आप लोग का सेटअप हुआ गुजरात में, ठीक है। Then next है fourth question, present name of ministry of human resource and development, यानी कि एचआरडी मिनिस्ट्री जो हुआ करता था, एचआरडी मिनिस्ट्री, अभी जो आप लोग एचआरडी मिनिस्ट्री के मेन हेड है वो है रमेश पोष रमेश पोखरियाल निशंक है, और एचआरडी मिनिस्ट्री का अभी नाम चेंज करके क्या कर दिया है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन कर दिया है, ठीक है। तो ये नाम चेंज हुआ है और ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। Then next fifth question, who declared which country as polio free, यानी कि हु का फुल फॉर्म क्या है आप लोगों को पता रहना चाहिए, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का आप लोग का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है, जेनेवा में है। और इस इन्होंने क्या डिक्लेयर किया, एक कॉन्टिनेंट यानी कि महादेश को, यानी कि टोटल सात कॉन्टिनेंट, सात कॉन्टिनेंट में से एक कॉन्टिनेंट जो अभी आप लोग को पोलियो फ्री हो चुका है वो कौन है, अफ्रीका, ठीक है। अफ्रीका पोलियो फ्री हो चुका है। Then next है फोर्थ क्वेश्चन, ये आप लोग का जनरल साइंस है, लाइफ साइंस, जनरल साइंस, इन सब सेक्शन से है। तो यहाँ पे आप लोगों को कैसे क्वेश्चन आएंगे, जीके के यानी कि साइंस सेक्शन से क्वेश्चन आएंगे, बायोलॉजी ये सब सेक्शन से क्वेश्चन आएंगे। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, which blood group is the universal recipient blood group. Universal recipient यानी कि जो सबसे ले सकता है उसे रिसिपिएंट बोलते हैं। और ये आप लोग का blood group A B positive आप लोग का यूनिवर्सल रेसिपिएंट होता है। और ये जो प्लस साइन है ये रिसर्च फैक्टर होता है, और जो डोनर होता है, यूनिवर्सल डोनर होता है, वो ओ नेगेटिव होता है, ठीक है। अगर आप लोग को ऑप्शन में रह जाए, ऑप्शन पहले यहाँ पर तो होगा नहीं, फिर भी मैं बता दूँ, अगर ऑप्शन में ऐसा रहे ओ पॉजिटिव ओ नेगेटिव, इनमें से कौन सा आप लोग का डोनर है, तो डोनर होता है ओ नेगेटिव। और अगर बोलते हैं universal recipient A B positive या ए बी नेगेटिव, कौन सा आप लोग का जो यूनिवर्सल रेसिपिएंट जो सबसे ले सकता है, ये ए बी पॉजिटिव ले सकता है, ठीक है। पॉजिटिव नेगेटिव आप लोग का रिसर्च फैक्टर है, ये बाद में समझाया जाएगा जब ब्लड का चैप्टर कराया जाएगा अलग सा। Then next है, why it is not advise to sleep under a tree at night. रात को पेड़ के नीचे सोने को किस लिए मना किया जाता है? रात को पेड़ के नीचे सोने को इसलिए मना किया जाता है क्योंकि पेड़ हमारे रात को कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। जैसे सुबह क्या छोड़ते हैं, सुबह आप लोग कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं, बट रात के टाइम पे वो लोग क्या उल्टा करते हैं, रात के टाइम पे क्या उल्टा करते हैं, ऑक्सीजन वो लोग लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, इसलिए रात के टाइम पे पेड़ के नीचे सोने के लिए मना किया जाता है। तो यहाँ पे है it is not advise to sleep under a tree at night because at night trees use to release carbon dioxide which is harmful for human health. Sorry friends, पापा आ गए थे, जो भी है। The next, who discovered smallpox vaccine? Smallpox vaccine किसने डिस्कवर किया? ये एडवर्ड जेनर ने डिस्कवर किया था। द नेक्स्ट है which system of the body is primarily attacked by H I V, यानी कि एच आई वी कौन से सिस्टम को, बॉडी के कौन से पार्ट को आप लोग का अफेक्ट करता है। तो ये एच आई वी का फुल फॉर्म आप लोग को पता रहना चाहिए, एड्स का फुल फॉर्म आप लोग को पता रहना चाहिए। ये सब जो फुल फॉर्म है सब आप लोग का अलग सा मैं बता दूंगा, जितने भी फुल फॉर्म्स है, जो भी टर्म्स है, सब कुछ बताया जाएगा। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछना चाहता है, एच आई वी के कारण बॉडी का कौन सा पार्ट इफेक्ट करता है? बॉडी का आप लोग का इम्यून सिस्टम इफेक्ट करता है। इम्यून सिस्टम यानी कि आप लोग का जो बॉडी को, फॉर एग्जांपल अभी कोरोना वायरस कौन से सिस्टम को अफेक्ट कर रहा है? ये आप लोग का रेस्पिरेटरी सिस्टम को अफेक्ट कर रहा है, यानी कि श्वास तंत्र को अफेक्ट कर रहा है। वैसे इम्यून सिस्टम जो हमारा जितने भी प्रॉब्लम्स होते हैं, जितने भी आप लोग का, हम्म, मान लीजिए बुखार हुआ या आप लोग का सर्दी खांसी हुआ, क्या हुआ, आप लोग का जो इम्यून सिस्टम है वो उस चीज़ को इनटेक नहीं कर पा रहा, वो उस चीज़ को डिफेंड नहीं कर पा रहा, यानी कि डिफेंडिंग सिस्टम आप लोग बोल सकते हो इम्यून सिस्टम, ठीक है। देन नेक्स्ट है fifth, which part of a cell is known as suicidal bag of cell. जो सेल होता है, सेल में आप लोग का राइजोसो, राइ, ribosomes, then cell wall, then आप लोग का लाइसोसोम्स, माइटोकॉन्ड्रिया, बहुत कुछ होता है आप लोग का। तो सुसाइडल बैग किसे बोला जाता है आप लोग का? सेल वॉल का, आ, सेल को ये लाइसोसोम को बोला जाता है। लाइसोसोम को क्यों बोला जाता है आप लोग को पता रहना चाहिए, लाइसोसोम खुद का ही सब कुछ खाने लग जाता है, तो इसलिए इसको सुसाइडल बैग बोला जाता है, बाद में समझाऊंगा। तो यहाँ पे आप लोग का मैंने पूरा कंप्लीट करवा दिया। यहाँ पे रीजनिंग भी होगा इस बार, और रीजनिंग अभी आप लोग का कैसे पैटर्न का होगा मैं नेक्स्ट दिन बता दूंगा आप लोग को। और ये आप लोग का लास्ट क्लास था फ्री वालों। आप लोग को अगर मेरा एफर्ट पसंद आ रहा है, अगर आप लोग का ये क्लासेस पसंद आ रहे हैं, तो प्लीज़ आप लोग मेरे लाइक चैनल को लाइक कर सकते हैं, और ज़्यादा ही पसंद आएगा तो अपने फ्रेंड्स को शेयर भी कर सकते हैं और सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और मैं और एक आप लोग को बता दूं, अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हो ये ICDS के मेंस के क्लासेस, तो इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। सिर्फ व्हाट्सएप करना, कॉल मत करना। तो इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हो, वहाँ पे मैं आप लोग को प्रोसीजर बता दूंगा कैसे करके आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही friends, that's all, thank you.